हम में से कईयों ने परिवार के किसी सदस्य को खोया है इस दो साल के अंदर जब कोई आगे जाता है जर्णी पर तो हमें अपने लिए लगता है कि हम कैसे जीएंगे उनके बिना लगता है ना ऐसा हम कैसे जीएंगे उनके बिना तो जब हम ऐसा सोचते हैं कि हम कैसे जीएंगे उनके बिना बहुत रियल होता है वो फिलिंग और बहुत दर्द होता है हम रोते बहुत हैं, हमें दुख बहुत होता है लेकिन हमें सिरफ एक सेकिन रुख के चेक करना है वो सारा और द्वर्द और दुख किस तक पहुंच रहा है? सबसे पहले वो हम पर असर डालता है दूसरा वो हमारे शरीर पर असर डालता है तीसरा अभी जो हमारे अंग संग है उन पर वो असर डालता है और चौथा वो सात्मा तक पहुंचता है जो अपने एक नए शरीर में प्रवेश कर चुकी है गरब के अंदर तो जो एक नए शरीर में प्रवेश कर जाते हैं गरब में उनका वो शरीर बन रहा है और आत्मिक स्थिती जो अब होगी उस अनुसार वो शरीर नया बनेगा उस अनुसार संसकार बनेंगे और उस अनुसार उस आत्मा का नए शरीर में भाग्य बनेगा तो जब हमें ये सब याद हो कि अब हम यहाँ से जो vibration भेजेंगे वो उनके नए शरीर और उनके नए शरीर में नए भाग्य पर असर करने वाला है तो हम यहाँ से कौन सी energy भेजेंगे? याद हमेशा आएगे लेकिन एक याद होती है दर्थ में याद और एक याद होती है प्यार में याद दर्थ की याद उनकी शक्ति को भी घटाएगे और प्यार और दुआएं वाली याद उनकी शक्ति को बढ़ाएगे लेकिन हमें लगता है कि कैसे दर्द नहीं होगा ये तब होता है जब हम अपने आपको रोज एनरजाइज नहीं कर रहे हैं अगर हम रोज परमात्मा के साथ कनेक्शन जोड़ कर उसकी शक्ति को अपने अंदर भरते हैं तो हमारे से वो शक्ति सबसे पहली चीज उस आत्मा तक जाती है क्योंकि जब आत्मा शरीर छोड़ती है जब आत्मा गरब में होती है तो उसकी कैचिंग पावर हाइस्ट होती है उसकी कैचिंग पावर बहुत हाइ होती है और वो हमारी सारी vibrations को catch कर सकते हैं तो ऐसे समय पर हम अगर रोज बाबा को याद करके उनको वो याद की शक्ति भेजें अगर हम उनको वो याद की शक्ति भेजें तो वो हमारा सबसे बड़ा gift होता है उस रिष्टे के अदर जब वो हमारे साथ होते हैं तो हम उनके लिए कुछ भी करने के लिए ready होते हैं लेकिन जब वो हमारे साथ नहीं होते हैं तब हमें उनके लिए ये ready होना है करने के लिए हमेशा याद रखना है हमने एक जना खोया है लेकिन उस एक आत्मा ने सब कुछ खोया है पूरा परिवार, सब कुछ जो कमाया शरीर, सब कुछ खोती है आत्मा एक सेकंट के अंदर तो उनका दर्थ हमारे दर्थ से कई गुणा जाधा होता है क्योंकि हमारे पास थो अभी भी है ना, बाकी सब लेकिन वो एक सेकिन में सबकोख होते हैं तो उनका दर्द बहुत जादा होता है तो हमारी responsibility होती है कि हम रोज meditation में भी परमात्मा की शक्तियां बाबा को याद करके वो शक्ति उन तक भेजे हैं ताके उनका नया शरीर और नया भाग्य एक कौन से energy पर start होना चाहिए और इसलिए योग में जो प्रयोग हम करते हैं कि योग मतलब क्या और ये सबको करके देखना है किसी के साथ पर आपको अपने रिष्टे को ठीक करना है कोई आपका कहना नहीं मान रहा है कोई बात आपको करानी है, कुछ करना है नहीं होना चाहिए लेकिन जो message आपको उनको देना है आप परमधाम में बाबा के पास बैठकर उस आत्मा को वहां इमर्च करें और बाबा को याद करके बाबा की शक्ति उस आत्मा को दें और उनको वो message दें और फिर आप प्राक्टिकल में देखें कि वो message उस आत्मा ने catch कर लिया होता है जो बात यहां से बोलने से लोगों को नहीं समझ में आती हमारे लेकिन उनको वहां परमधाम में बाबा के पास बिठा कर वो message भेज़ते उनको catch हो जाएगे और अगर यहां लोग वो बात catch कर सकते हैं तो इसलिए निराहकारी स्थिति में बैटकर बाबा की शक्ती को अपने अंदर भरना फिर उस शक्ती को अपने शरीर को देना अगर शरीर में कुछ फिर वो शक्ति को उस आत्माव तक देना और फिर उस शक्ति को प्रकृति को देना और उस शक्ति को उनको देना जिन्नोंने नया शरीर लिया है ये सब कुछ योग में होता है सब योग में होता है और ये शक्तियों की सेवा करते हुए सबसे पहले मुझा आत्मा की शक्ति क्या होते चाहेगे बढ़ते चाहेगे